जितने ही बच्चे Delhi के government school में admission लेना चाहते हैं क्लास इलेवेंथ में, उन सभी बच्चों के लिए वीडियो रहेगी। इस वीडियो में आपसे को बताने वाला हूँ कि आपके जो क्लास इलेवेंथ के admission है ना, वो कब से स्टार्ट होने वाले हैं, ठीक है? तो यहाँ पर वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, जिन भी बच्चों ने अभी तक telegram channel को ज्वाइन नहीं किया तो जल्द से जल्द telegram channel को ज्वाइन कर लें, क्योंकि वहाँ पर मैं आपको सारी की सारी इन्फॉर्मेशन के जो आपके नोटिफिकेशन के रिगार्डिंग जितनी भी आपकी इन्फॉर्मेशन है, मैं आपको वहाँ पर प्रोवाइड करूँगा कि क्या आपका एज क्राइटेरिया रहना चाहिए, क्या आपके पास डॉक्यूमेंट होने चाहिए और किन किन चीज़ों की आपको रिक्वायरमेंट होगी जब आप जब आपका admission हो जाएगा किसी स्कूल में, ठीक है। तो सारी की सारी चीज़ मैं आपको telegram channel पर बताऊँगा, ठीक है। और ये जो है आपका telegram channel है, जहाँ पर अभी जो है सिक्स थर्टीन स्टूडेंट्स यहाँ पर जुड़ चुके हैं और यहाँ पर जो आपका telegram channel का लिंक है वो यहाँ पर है और आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, तो वहाँ पर से आप क्लिक करके telegram channel को जैसे ज्वाइन हो जाना, क्योंकि यहाँ पर जो है आपको सारी सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर दी जाएगी, ठीक है। अब जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आपका जो admission है वो सीबीएसई के क्लास टेंथ या ट्वेल्थ के रिज़ल्ट के बाद अनाउंस होता है, ठीक है। जो आपको नोटिफिकेशन है ना, वो आपका क्लास टेंथ के रिज़ल्ट के बाद अनाउंस होगा, ठीक है। मान लो आज आपका क्लास टेंथ का रिज़ल्ट आ गया और अगले ही दिन जो है आपका नोटिफिकेशन आ जाता है कि आपका जो admission है वो Delhi government school में स्टार्ट हो गया है। तो जितने भी बच्चे इंटरेस्टेड हैं वो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। कैसे आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल करना है, सारी की सारी डिटेल्स मैं आपको इसी चैनल पर प्रोवाइड करूँगा, तो सब्सक्राइब करके ज़रूर से रख लेना। और यहाँ पर सभी की अपडेट मैं आपसे को telegram channel पर प्रोवाइड करता रहूँगा, तो telegram channel पर आप ज़रूर से ज्वाइन हो जाएँ, ठीक है। तो जैसा कि सीबीएसई ने ये स्पेसिफाई कर दिया है कि आपका जो क्लास टेंथ का और ट्वेल्थ का जो रिज़ल्ट है वो कब डिक्लेयर होगा, आफ्टर ट्वेंटी मई, यानी कि ट्वेंटी मई के बाद जो है आपका रिज़ल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा। मोस्ट प्रोबेबली यही है कि मतलब ट्वेंटी फाइव से पहले पहले आपका जो है रिज़ल्ट डिक्लेयर हो जाएगा, ठीक है, सीबीएसई बोर्ड का। आईसीएसई बोर्ड का जो रिज़ल्ट है वो अनाउंस हो चुका है, तो आईसीएसई बोर्ड के ठीक दस से पंद्रह दिन बाद जो है सीबीएसई बोर्ड का रिज़ल्ट आ जाता है। तो यहाँ पर जो सीबीएसई बोर्ड का रिज़ल्ट है वो पच्चीस मई से पहले पहले जो है आपका रिज़ल्ट आ जाएगा और जिस दिन आपका रिज़ल्ट आ जाएगा ठीक उसी के एक दिन बाद आपका जो है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएगा क्लास इलेवेंथ में admission के लिए, ठीक है।
तो जैसा कि मैंने आपको बता दिया कि आपका जो रिज़ल्ट है वो कब आने वाला है, आपका रिज़ल्ट आने वाला है बीस मई के बाद, आफ्टर ट्वेंटी मई। और इसी रिज़ल्ट के बाद, मतलब क्लास टेंथ का जैसे ही आपका सीबीएसई बोर्ड का रिज़ल्ट आ जाता है, उसके एक दिन बाद आपका जो है नोटिफिकेशन आ जाएगा ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के रिगार्डिंग, यानी कि अब आपको जो है अपना ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल करना होगा, जिसके बाद आपको स्कूल अलॉट किया जाएगा। स्कूल अलॉट करने का मतलब क्या है कि आपको जो है ना ये बता दिया जाएगा कि आपका जो है कौन से स्कूल में नाम आया, तो वहाँ पर जाके आपको जो है अपने रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स आपको उस वाले स्कूल में जाकर जमा करने होंगे, ठीक है। तो ये सारी सारी आपकी इन्फॉर्मेशन थी। और जैसी नोटिफिकेशन आता है आप सभी को मैं telegram channel पर अपडेट कर दूंगा, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप सभी telegram channel पर जो से ज्वाइन हो जाना, ठीक है। तो बस इस वीडियो में इतना ही। अगर आपका कोई सा भी डाउट वगैरह होगा तो आप सभी कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। और बाकी जो कंप्लीट admission प्रोसेस की जो आपकी वीडियो, वीडियो है, उन सभी वीडियोस का जो playlist का लिंक है आप सभी को मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, तो वहाँ पर से आप पता लगा सकते हैं कि आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए। मैंने इन सभी पे वीडियो बना दिया कि क्या-क्या आपको डॉक्यूमेंट्स चाहिए, क्या-क्या आपको जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आप जब करेंगे तो आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होगी, जिसके वजह से आप अपना ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फॉर्म कंप्लीट अच्छे से फिल कर पाएंगे, ठीक है। तो एज क्राइटेरिया सारी की सारी चीज़ें मैंने आपको वहाँ पर बता दिया, परसेंटेज क्राइटेरिया भी बता दिया पिछले साल का, उसी का आइडिया लेते हुए आप इस बार भी जो है देख सकते हैं कि कैसे आप admission लेंगे। और यहाँ पर सीबीएसई ने अनाउंस कर दिया है कि आपका जो यहाँ पर जिन भी बच्चों के पास बेसिक मैथमेटिक्स थी वो अब CLASS 11th में मैथमेटिक्स ले सकते हैं, ठीक है। बहुत सारे स्कूलों में ये होता है ना कि मतलब आपके क्लास टेंथ में अगर बेसिक मैथमेटिक्स है तो आपको इलेवेंथ क्लास में मैथमेटिक्स नहीं देते, बट अब जो सीबीएसई है उन्होंने ये स्पेसिफाई कर दिया है कि आपका जो, आ, क्लास टेंथ में जो जिन भी बच्चों के पास स्टैंडर्ड या बेसिक मैथमेटिक्स है दोनों के ही हम मैथमेटिक्स दे देंगे, ठीक है। तो बस इस वीडियो में इतना ही, सारी सारी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दे दिया कि आपका जो admission है वो कब से स्टार्ट होने वाला है, आफ्टर ट्वेंटी मई। एंड आपको जो है इन सभी नोटिफिकेशन के जो आपके अपडेट्स हैं आप सभी को telegram channel में मिल जाएंगे। तो बस इस वीडियो में इतना ही, अगली वीडियो मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।